हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे Schrodinger wave equation for hydrogen atom के सेपरेशन के बारे में। इसमें हम इस इक्वेशन को थ्री इक्वेशंस में सेपरेट करेंगे। अब देखिए, ये जो सेपरेशन है इसका डेरिवेशन बीएससी लेवल के सिलेबस में इंक्लूड नहीं है, तो हम यहाँ पर सिर्फ जो तीन इक्वेशंस हैं उसको ही डिस्कस करेंगे। अब ये तीनों इक्वेशन कैसे आती हैं तो इसके डेरिवेशन को अगर आप समझना चाहते हैं तो उसको मैंने नेक्स्ट स्लाइड में रिप्रेजेंट किया है। अब देखिए, हाइड्रोजन एटम के लिए Schrodinger equation की बात करें तो उसको हम इक्वेशन वन की फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं। अब equation one second order partial differential equation होती है और इसमें तीन वेरिएबल्स इंक्लूड होते हैं। ये वेरिएबल्स हो जाएंगे आर, थीटा और फाई। अब इन तीनों वेरिएबल्स के लिए हम Schrodinger equation को सेपरेट करेंगे। तो देखिए, इक्वेशन नंबर टू ऐसी इक्वेशन है जिसमें सिर्फ आर वेरिएबल प्रेजेंट है। इसी तरह से इक्वेशन नंबर थ्री ऐसी इक्वेशन है जिसमें थीटा वेरिएबल प्रेजेंट है। और इक्वेशन नंबर फोर की बात करें तो इसमें सिर्फ फाई वेरिएबल प्रेजेंट है। तो इस तरह से जो हाइड्रोजन एटम के लिए Schrodinger equation है उसको हम इन तीन इक्वेशंस में सेपरेट करते हैं। अब देखते हैं इसका Complete solution. तो इसके लिए हम इक्वेशन वन को रीअरेंज करते हैं, फिर इस रीअरेंज इक्वेशन को हम आर स्क्वायर से मल्टीप्लाई करते हैं, जिससे हमारे पास इक्वेशन नंबर फाइव आती है। अब देखिए, ऑपरेटर की बात करें तो उसमें दो टर्म्स प्रेजेंट होती हैं, जिसमें से एक वेरिएबल आर हो जाएगा और दूसरे वेरिएबल्स थीटा और फाई हो जाएंगे। इनको एक साथ कंसीडर किया जाता है। तो इस तरह से हम वेव फंक्शन को इन दो टर्म्स में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जिसमें से ये आर पर डिपेंड करेगा और ये थीटा और फाई पर डिपेंड करेगा। अब y को हम स्फेरिकल हार्मोनिक्स कहते हैं। अब इक्वेशन सिक्स को हम इक्वेशन फाइव में पुट करते हैं तो इक्वेशन सेवन आती है और फिर इक्वेशन सेवन को हम इस वैल्यू से डिवाइड करते हैं तो इक्वेशन नंबर एट आती है। अब देखिए, इक्वेशन एट की बात करें तो ये उस केस में वैलिड होगी जब दोनों साइड्स कांस्टेंट रहे, मींस कांस्टेंट को हम इस वैल्यू से रिप्रेजेंट करेंगे। अब इक्वेशन एट को हम सेपरेट करते हैं। पहले इस वैल्यू को कांस्टेंट से लिखते हैं और फिर इस वैल्यू को कांस्टेंट से लिखते हैं। तो इक्वेशन नंबर नाइन ऐसी इक्वेशन है जिसमें सिर्फ वेरिएबल आर प्रेजेंट होता है। फिर इन दोनों को सेपरेट करने के लिए हम फर्दर सॉल्यूशन करते हैं। इसके लिए हम इक्वेशन टेन को दोनों साइड से साइन स्क्वायर थीटा से मल्टीप्लाई करते हैं और रीअरेंज करते हैं, जिससे इक्वेशन नंबर इलेवन आती है।
अब इक्वेशन 11 में जो ऑपरेटर हैं वो दो टर्म्स का कॉम्बिनेशन है, एक थीटा पर डिपेंड करती है और दूसरी फाई पर। तो इस तरह से हम इस टर्म को इस फॉर्म में लिख सकते हैं। तो इस तरह से इक्वेशन 11 इस फॉर्म में आ जाएगी। अब इस इक्वेशन को हम इससे डिवाइड करते हैं और रीअरेंज करके इक्वेशन 12 ऑब्टेन करते हैं। अब देखिए इक्वेशन 12 की दोनों साइड्स कांस्टेंट एम स्क्वायर के इक्वल होती हैं। तो पहले ये वैल्यू कांस्टेंट रखते हैं तो हमारे पास इक्वेशन 13 आती है, जिसमें सिर्फ एक वेरिएबल थीटा प्रेजेंट होता है। फिर इक्वेशन 12 में ये वैल्यू कांस्टेंट एम स्क्वायर से रिप्रेजेंट करते हैं तो इक्वेशन 14 आती है, जिसमें सिर्फ एक वेरिएबल फाई प्रेजेंट है। तो इस तरह से हम हाइड्रोजन एटम के लिए जो Schrodinger वेव इक्वेशन है उसको थ्री इक्वेशंस में सेपरेट कर सकते हैं।